सपने तो सब देखते हैं लेकिन उसी सपने को हकिकत बनाने वाले बहुत कम लोग होते है जब होई सपना पैशन本 बन जाता है तब उस सपने को हकिकत बनने में ज्यादा टैम नहीं लगता है आज की वीडियो में हम कुछ इसी टा desapस की मूवी का रिविव करने वाले है नमस्कार दोस्तों फिल्मे दोस्ता नमें आपका सौगत है अटकन चटकन इस मुई को आप जी फाई पर देख सकते हो दो गंटे की मुई है अटकन चटकन नाम से ही पता चलता है कुछ तो मसालेदा देखने को मिलेगा तो फिर चलो देखते हैं क्या मसालेदा देखने को मिलता है गुड्डू काम तो चाय के दुकान पर करता है लेकिन अंदर ही अंदर चाहता है किसी म्यूजिसियन के पास काम करे मा करी सालों पहले ही छोड़ कर चली गई है घर में अब सिर्फ छोटी बहान और नाम के लिए सिर्फ पिता जी गुड्डू चाहे किसी के भी पास काम करे चायवाला, मुजिसिजन या फिर कबारी के पास उसको सिर्फ बजाने में बहुत मज़ा आता है हर किसी के जिन्दगी में चड़ा उतार आता है बस फरक इतना है कि चड़ा उतार किसके जिन्दगी में आया है और मुवी में गुड्डू के जिन्दगी में आता है जिन्दगी में कुछ लोग ऐसे मिलते हैं जो आपको किसी भी मोड़ पर छोड़ कर नहीं जाते नेशनल आवार्ड लाना चाहती है और उनके स्टुड़न्ट सब इंस्टूमेंट होकर भी अच्छे से बजाने पाते हैं भाई कैसे बज़ा बाएंगे उसके लिए टैलेंट होना मंगता है और टैलेंट सब के अंदर नहीं होता है यह बॉलिवड इंडेस्टी नहीं है जो आपके दम पर बिना टैलेंट के बॉलिवड पर राज करेंगे अब गुड्डू की टीम अटकन चटकन और तांशन संकीत मावी दले के प्रफिसर किस तरह से मिलते हैं यह आपको मुवी में पता चल जाएगा वैसे तो हमारे प्यारे भारत में स्टूड़न्ट की हलत क्या है यह आप अच्छे से जानते होगे अगर नहीं जानते हो तो जान लीजे थोड़ा सा सर्च करिए और खास करके स्टूड़न्ट गरीबी से आया हो तो उसके हला तो और भी बुरे होते हैं अटकन चटकन टीम अपनी हुनर से कबारी के समान से ही खुद बजाने के लिए इ छोड़कर गये थे वह वह वापस आ जाते हैं और खुद भी अच्छे से से हो जाते हैं सिफ मैनत की वाजय से लेकिन कभी कबार क्या होता है छोटे से मिस्टे की वाजय से अपने विचर जाते हैं जो हमारे सपने जाकार करने के लिए हमारे साथ थे कुछ इस टाइप की पहाने आपको मुवी में देखने को मिलेगी अब बार यह फाइनल कंकुलुजन की तो आप सभी इस मुवी को फैमिल के साथ जरूर देख लेना और हाँ फैमिले में छोटे बच्चे भी आते हैं मतलब सब मिलकर मुवी को देख लेना आपको अकोर्ट करने के लिए एक भी से बीच जाए खुद के फायदे के लिए ही सही लेकिन उन बच्चों को मदद करने के लिए प्रोपेसर का शुक्रिया अगर आपने इस मुवी को परले रिका हो तो आपको कैसी लगी एक कमेंड में ज़रूर बता देना बस आज की वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे नए तक के लिए जय हिंद